नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा 2023 में पास फेल और बैक के क्या नियम है। इस वीडियो के अंदर हम लोग नियमों के बारे में जानेंगे, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको सभी नियम के बारे में अच्छे से पता चल सके। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और ba परीक्षा 2023 में जो भी नियम है उन नियमों को स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों ba परीक्षा 2023 को लेकर के जो पहला नियम है, यहाँ पे अगर पहले नियम की बात की जाए तो पहला नियम ये है कि अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपका जितने नंबर का पेपर होता है उतने नंबर का 36% नंबर लाना होगा। यहाँ पे दोस्तों 2023 के अंदर जो पहला नियम है, पहला नियम ये कहता है कि अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपका जितने नंबर का पेपर होता है आपको उतने नंबर का 36% नंबर लाना होगा। जैसे मान लीजिए कि अगर आपका 100 नंबर का एग्जाम होता है तो आपको 100 नंबर का 36% यानी कि 36 नंबर लाना होगा। और अगर आपका 75 नंबर का पेपर होता है तो 75 का 36% यानी कि 27 नंबर लाना होगा। या फिर आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है, यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आपका 100 नंबर का पेपर हो या 75 नंबर का पेपर हो, आपका चाहे 50 नंबर का पेपर हो, चाहे 80 नंबर का पेपर हो, चाहे 70 नंबर का पेपर हो, चाहे 60 नंबर का पेपर हो, चाहे 65 नंबर का पेपर हो, आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है उसके अंदर पहला नियम ये कहता है कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है, बस आपको इतना याद रखना है कि अगर आपको ba एग्जाम में पास होना है तो आपको उतने नंबर का 36% नंबर पास होने के लिए लाना है। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिए, बहुत सारे लोगों का पेपर जो है कि ईयरली वाइज होता है, बहुत सारे लोगों का पेपर हाफ ईयरली में होता है और बहुत सारे लोगों का पेपर जो है कि सेमेस्टर वाइज होता है, कुछ लोगों का पेपर वाइज होता है। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पे बस आपको ये याद रखना है कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है, चाहे सेमेस्टर वाइज हो चाहे पेपर वाइज हो, उसके अंदर आपको हर सब्जेक्ट के अंदर जितने भी नंबर का पेपर होता है उतने नंबर का 36% नंबर आपको पास होने के लिए लाना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जो पहला नियम है आपको पहला नियम समझ में आ गया होगा। अगर पहला नियम समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं और दूसरे नियम को समझते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप दूसरे नियम को ध्यान से समझिए। यहाँ पे दोस्तों दूसरा नियम ये कहता है अगर एक सब्जेक्ट के दो सेमेस्टर में या दो पेपर में कम नंबर है और बाकी के दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में दोनों पेपर में पास है तो कम नंबर वाले सब्जेक्ट में बैक लगेगा। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरे नियम को ध्यान से समझिए। यहाँ पे दूसरा नियम ये कह रहा है कि मान लीजिए कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और तीनों सब्जेक्ट का पेपर या तो सेमेस्टर वाइज होता है या फिर पेपर वाइज होता है, या तो सेमेस्टर वाइज होता है या तो पेपर वाइज होता है, तो उसके अंदर यहाँ पे दोस्तों ये कह रहा है, ये जो दूसरा नियम है ये दोस्तों बैक के लिए है। यानी कि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर बैक कब लगता है, तो यहाँ पे दूसरे नियम को ध्यान समझिए। यहाँ पे दूसरा नियम ये कह रहा है कि मान लीजिए कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और उसमें से आपका दो सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में या फिर दोनों पेपर में आपका पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में या दोनों पेपर में पासिंग नंबर नहीं आता है, तो उस कंडीशन में यहाँ पे ये कह रहा है कि जिस सब्जेक्ट के अंदर कम नंबर है उस सब्जेक्ट के अंदर आपका बैक लगेगा। जैसे यहाँ पे समझाने के लिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रिजल्ट है तो यहाँ पे तीन सब्जेक्ट के एग्जाम हुआ है। अब इसमें से हिस्ट्री के अंदर, सोशोलॉजी के अंदर, यहाँ पे हिस्ट्री सोशोलॉजी के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, लेकिन हिंदी के अंदर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पे अगर रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, यहाँ पे बैक दिखा रहा है। और बैक किसमें लगा है, तो बैक लगा है हिंदी लिटरेचर में। हिंदी लिटरेचर के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों में कम नंबर है। तो यहाँ पे दोस्तों दूसरा नियम ये कह रहा है कि अगर एक सब्जेक्ट के दो सेमेस्टर में या दो पेपर में कम नंबर है और बाकी के दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में या दोनों पेपर में पास है तो कम नंबर वाले सब्जेक्ट में बैक लगेगा, यानी कि जिसमें कम नंबर रहेगा उसमें आपका बैक लग जाएगा। तो ये दोस्तों दूसरा नियम हो गया। अगर आपको दूसरा नियम समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं और तीसरे नियम को समझते हैं। यहाँ पे तीसरे नियम को ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों तीसरा नियम ये कह रहा है कि अगर तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और तीनों में से केवल एक सब्जेक्ट में पासिंग नंबर आता है तो उस स्थिति में फेल कर दिया जाएगा। तीसरा नियम ये कह रहा है कि अगर तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और तीनों में से केवल एक सब्जेक्ट में पासिंग नंबर आता है तो उस स्थिति में फेल कर दिया जाएगा। जैसे यहाँ पे आप तीसरे नियम को ध्यान समझिए, यहाँ पे आप तीसरे नियम को ध्यान समझिए। यहाँ पे तीसरा नियम ये कह रहा है कि जैसे मान लीजिए कि अगर आपका केवल एक सब्जेक्ट के अंदर पासिंग नंबर आता है, जैसे यहाँ पे देखिए यहाँ पे तीन सब्जेक्ट है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, उर्दू, तो यहाँ पे केवल उर्दू के अंदर पासिंग नंबर आया है, बाकी आपका हिस्ट्री के अंदर, पॉलिटिकल साइंस के अंदर दो सब्जेक्ट में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो तीसरा नियम ये कह रहा है कि अगर तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है, जैसे यहाँ पे तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, तो अगर तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और तीनों में से केवल एक सब्जेक्ट में पासिंग नंबर आता है तो उस कंडीशन में क्या किया जाएगा, उस कंडीशन में फेल किया जाएगा। तो ये दोस्तों तीसरा नियम हो गया। तो तीसरे नियम में दोस्तों ये दे रहा है कि अगर आपका एक सब्जेक्ट के अंदर पासिंग नंबर आता है और दो सब्जेक्ट के अंदर पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा। अब दोस्तों अगर आपको तीसरा नियम समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं और चौथे नियम को समझते हैं। यहाँ पे दोस्तों चौथे नियम को आप ध्यान समझिए। यहाँ पे चौथा नियम ये कह रहा है कि अगर प्रैक्टिकल होता है, मान लीजिए अगर आपका किसी सब्जेक्ट के अंदर प्रैक्टिकल होता है और प्रैक्टिकल में एब्सेंट है या फिर प्रैक्टिकल का पेपर नहीं दिया गया है, मान लीजिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जब प्रैक्टिकल होता है तो प्रैक्टिकल का एग्जाम नहीं देते हैं, प्रैक्टिकल का एग्जाम छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे चौथा नियम ये कह रहा है कि अगर प्रैक्टिकल होता है और प्रैक्टिकल में एब्सेंट है या फिर प्रैक्टिकल का एग्जाम नहीं देते हैं तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस कंडीशन में आपका बैक लग जाएगा। लेकिन यहाँ पे दोस्तों कंडीशन ये है कि बैक कब लगेगा, तो बैक तब लगेगा जब आपका सभी पेपर यानी कि जितने भी सब्जेक्ट का आपका पेपर होता है सभी सब्जेक्ट का पेपर आप दिए हो, केवल आपका प्रैक्टिकल में एब्सेंट है, उस कंडीशन में आपका क्या होगा, बैक लगेगा। लेकिन अगर किसी सब्जेक्ट में भी पेपर नहीं दिया, मान लीजिए कि आपका तीन सब्जेक्ट का एग्जाम हुआ है, यहाँ से यहाँ पे ध्यान समझिए, चौथा नियम ये कह रहा है कि जैसे मान लीजिए कि आपका तीन सब्जेक्ट का एग्जाम होता है जिसके अंदर आपका प्रैक्टिकल भी होता है, तो यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का एग्जाम होता है और उसके अंदर अगर आप केवल प्रैक्टिकल छोड़ते हैं, यानी कि अगर केवल प्रैक्टिकल का एग्जाम नहीं देते हैं, तब तो उस कंडीशन में आपको क्या किया जाएगा, बैक लगेगा यानी कि पास कर दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर आप किसी एक सब्जेक्ट के अंदर भी अगर आप एब्सेंट होते हैं या फिर कोई भी पेपर छोड़ते हैं तो उस कंडीशन में आपको फेल कर दिया जाएगा। जैसे यहाँ पे ध्यान समझिए, यहाँ पे तीन सब्जेक्ट के एग्जाम हुआ है, political science, Hindi literature, geography. तो यहाँ पे जियोग्राफी के अंदर प्रैक्टिकल हुआ है, तो यहाँ पे दोस्तों देखिए यहाँ पे प्रैक्टिकल भी नहीं दिया गया है और पॉलिटिकल साइंस के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर का एग्जाम भी नहीं दिया गया है। तो चौथा नियम ये कह रहा है कि अगर आपका प्रैक्टिकल होता है और उसके अंदर अगर आप प्रैक्टिकल का एग्जाम नहीं देते हैं और साथ ही साथ अगर आप किसी एक सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में एब्सेंट है या फिर दोनों में से किसी एक में एब्सेंट है या फिर दोनों में कम नंबर है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा। ये दोस्तों चौथा नियम है। तो इस बात की याद रखिएगा कि अगर आपका प्रैक्टिकल होता है और अगर आपका प्रैक्टिकल छूट जाता है तो वहाँ पे अगर आप तीनों सब्जेक्ट के एग्जाम दिए हैं और तीनों में पासिंग नंबर है तब तो या तो आपको पास किया जाएगा या फिर बैक लगेगा नंबर के अनुसार। या प्रैक्टिकल में भी एब्सेंट है और साथ ही साथ अगर आप किसी सब्जेक्ट के अंदर भी एब्सेंट है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको चौथा नियम समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं और पांचवें नियम को समझते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों पांचवा नियम ही है, अगर दो से ज़्यादा पेपर में या सेमेस्टर में एब्सेंट होता है या पेपर नहीं दिया जाता है तो उस कंडीशन में फेल कर दिया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों पांचवा नियम ये कह रहा है कि अगर आपका दो से ज़्यादा पेपर में या सेमेस्टर में एब्सेंट होता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, उस कंडीशन में आपको फेल कर दिया जाता है अगर आप उसका पेपर नहीं देते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपका तीन सब्जेक्ट का एग्जाम होता है जिसमें से दोस्तों आप जो है कि दो सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर के अंदर एब्सेंट हैं तो यहाँ पे दोस्तों उस कंडीशन में क्या किया जाएगा, उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों ये टोटल पांच नियम है जो कि 2023 के अंदर लागू हैं और इसको अगर आप फॉलो करते हैं, यानी कि इसको अगर आप समझ लेते हैं तो BA एग्जाम के अंदर दोस्तों आप अच्छे से नंबर ला पाएंगे और अच्छे से दोस्तों आप पास हो पाएंगे। सबको एक बात याद रखना है कि चाहे आपका सेमेस्टर वाइज पेपर हो, चाहे आपका पेपर हो या फिर ईयरली पेपर हो, चाहे हाफ ईयरली हो, उसके अंदर बस आपको याद रखना है कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको कोशिश ये करना है कि आपका सभी पेपर में जितने नंबर का पेपर है उतने नंबर का छत्तीस परसेंट नंबर से ऊपर आए तभी दोस्तों आप पास हो पाएंगे। अन्यथा अगर आपका कम नंबर आता है तो उस कंडीशन में या तो आपका बैक लगेगा या फिर आपको फेल कर दिया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि पांचों नियम आपको समझ में आ गया होगा। अगर पांचों नियम आपको समझ में आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।